नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. sankastiChaturthi शनिवार के दिन पड़े तब उस दिन का महत्व और बढ़ जाता है। और आज हम बात करेंगे गणेश जी को सबसे प्रिय वस्तु चावल की। आखिर ये चावल कैसे आपको आपके परेशानियों से बाहर कर देगा, आइए हम जानते हैं छोटा सा प्रयोग। देखिए, चावल जो होता है इसका प्रयोग अगर आप जब आप गणेश जी को घर में भी पूजा करते हैं, आपके पास कुछ हो या ना हो, अगर चावल और गुड़ का भोग नियमित रूप से लगाएँ और इसको प्रसाद के रूप में ग्रहण करें तो जीवन में कभी अन्न धन की कमी नहीं होती। और इस दिन छोटा सा प्रयोग आपके जीवन की परेशानियों को दूर करेगा। देखिए, गणेश जी प्रथम पूज्य देव हैं, बुद्धि के देवता हैं। अब इनको मनाना हर कोई चाहता है, लेकिन एक बात हमेशा याद रखें, चावल रात में नहीं खाना चाहिए, क्योंकि रात में खाने से क्या होता है ना, लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं। वैसे अभी आधुनिक प्रचलन है, कभी-कभी खा सकते हैं, पर नियमित रूप से मत खाइए। अगर आप के घर में बिना मतलब का आपको लगे कि परेशानी ज़्यादा हो गया है, जॉब मिल नहीं रहा, जॉब में परेशानी बहुत है, तब संकष्टी चतुर्थी के दिन आप पहले तो गणेश जी को थोड़ा सा गुड़ चावल भोग लगाइए और बाद में थोड़ा सा यही चावल अलग से आप मीठा चावल या आपके घर में भात बना है तो उसमें थोड़ा सा चीनी या गुड़ मिलाकर कौवों को खिलाएँ। इससे जो नौकरी की परेशानी है वो समाप्त हो जाती है। कई बार क्या होता है ना, जीवन में बहुत सारी परेशानी एक के बाद एक आ जाती है, अब यहाँ से आप बाहर नहीं निकल पाते। तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। जब आप गणेश जी की पूजा कीजिएगा तब गणेश जी को एक चांदी का सिक्का भेंट करें और सिक्का के साथ रखिएगा एक सुपारी और कलावा उसके ऊपर जरूर। अब सुपारी और कलावा गणेश जी के सामने रहने दें, ये आपके जीवन की हर परेशानियों को दूर करेगा। और जो सिक्का है अपने घर के चावल के डब्बे में डाल दें। तो ये प्रयोग आप शनिवारी गणेश चतुर्थी के दिन कर सकते हैं। अगर आपने पहले से डाल के रखा है तो फिर कोई बात नहीं है, आपको उसको निकालना नहीं है, उसको रहने दें और गणेश जी के पास ये सिक्का छोड़ दें, क्योंकि इसमें उनका आशीर्वाद है। इस अगर संतान की प्राप्ति की चाहत या संतान के डेवलपमेंट संबंधी कोई मुश्किलें हैं, तब गाय को रोटी और गुड़, रोटी पर गुड़ रखकर अपने हाथों से खिलाएँ तो संतान संबंधी जो भी मुश्किलें हैं वो दूर हो जाती हैं, आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। छोटा सा प्रयोग है लेकिन जीवन के हर परेशानी को दूर करता है।
अगर आप चाहते हैं जीवन में खूब तरक्की करें, तब गणेश चतुर्थी के दिन गणेश जी को एक सुपारी और थोड़े से अक्षत अर्पित करें और बाद में आप चाहें तो इनको अपने तिजोरी में लाल कपड़े में बांध कर रख लें। माँ लक्ष्मी का वास होगा और आपकी बरकत आपका बनी रहेगी, सफलता पाते चले जाएंगे। ये चावल जो अक्षत है, यानी जिसका कभी क्षय नहीं होता, ये सोई हुई किस्मत को जगा देता है। तो इस गणेश चतुर्थी के दिन तमाम परेशानियां और जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती है। अगर आपको बेवजह कलंक लगता हो या बे आपको लगता है तंत्र मंत्र क्रियाएं आपके ऊपर किसी ने कर दी है, तब sankastiChaturthi के दिन राहु केतु की परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए, क्योंकि ऊपरी हवा वाला जो होता है वो राहु के कारण होता है, तो राहु केतु की समस्या यानी तंत्र मंत्र बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए गणेश जी को दुर्वा घास अर्पित करें। आप चाहें तो दुर्वा घास की माला बनाकर भी अर्पित कर सकते हैं। तंत्र मंत्र की क्रियाएं आप पर असर नहीं करेंगी और जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। भगवान गणेश जी की पूरे विधि विधान से इस दिन उपासना करने से आपके ऊपर उनकी कृपा बरसती है और भगवान गणेश की कृपा से हर मुसीबत से आप सकुशल बाहर आ जाते हैं। सबसे पहले तो सूर्योदय में उठकर स्नान वगैरह करके साफ कपड़ा पहनने के बाद ही पूजा करना है। हालांकि जब आप शाम के समय पूजा करेंगे तब पहले तो अपने जहां पर आप पूजा करेंगे जगह को पवित्र कर लें और फिर गणेश जी को पीले पुष्प, गुड़ की डली या लड्डू का भोग लगाएं। फिर उनको दुर्वा घास अर्पित करें। अगर जीवन में शत्रु बाधा है, दुख परेशानी बहुत परेशान किए हुए हैं या जीवन में लगता है जैसे अब आप सह नहीं पा रहे हैं, बहुत सारी परेशानी है, तब गणेश जी को लौंग की माला बनाकर अर्पित करें। सत्ताईस लौंग को आप अच्छे से पीले धागा या मौली धागा के सहारे गूंथ लें और उसको आप गणेश जी को पहना दें। ऐसा करने से जीवन के हर परेशानी से आप बाहर निकल आएंगे। अब गणेश जी को चूँकि मनाना भी आसान है, इस दिन मूंग, हरी मूंग के टोटके भी किए जाते हैं। अगर चूँकि गणेश जी का संबंध बुध से भी है, अगर आपको लगे कि जीवन में बुध ग्रह परेशान कर रहा है, अच्छे फल नहीं दे रहा, तब एक हरा कपड़ा ले लें, उसमें थोड़ा सा मूंग लें, हरा मूंग साबुत, अपने सर से तीन बार उल्टा वार लें और किसी भी नदी तालाब में डाल दें या फिर आप कहीं पीपल के नीचे रख दें। बुध संबंधी दोषों से मुक्ति मिल जाएगी। आज हम बात करेंगे सुपारी के उपाय की। अगर इस sankastiChaturthi के दिन आप सुपारी का उपाय करें तो आपके बिगड़े काम बनने लगते हैं और तमाम परेशानियां समाप्त हो जाती है।
अगर किसी भी कार्य में आपको रुकावटें आ रही हैं, तब इस दिन शाम के समय एक छोटा सा प्रयोग करें। एक पान का पत्ता ले लें, बिल्कुल सुंदर सा देख के लीजिए और कटा फटा हुआ ना हो। अब इसको धो लें, पत्ते का डंठल हटा दें। अब इस पत्ते पर सिंदूर और घी मिक्स करके स्वस्तिक बनाएं पान के पत्ते पर। अब उस पर एक सुपारी पर कप कलावा यानी मौली धागा लपेट कर उस पान के पत्ते पर रख दें और गणेश जी को अर्पित कर दें। आपके जीवन की सभी मुश्किलें समाप्त हो जाएंगी। और गणेश जी के बारह नाम इस दिन जरूर लेना चाहिए। वैसे तो स्क्रीन पे हमने दिया, आप कम से कम सोने के पहले इन नामों का जप जरूर कीजिएगा, जीवन की समस्त विघ्न बाधाएं दूर हो जाएगी। तो हम बात कर रहे हैं आपके लिए सुपारी के उपाय के। एक उपाय हमने आपको बताया, गणेश जी को अर्पित करना है, आपके धन की मुश्किलें दूर होती है। लेकिन कई बार व्यापार में समस्याएं आती है, बहुत परेशान करती है, तब क्या करेंगे? तब एक रुपया का एक सिक्का और एक सुपारी किसी भी पीपल के वृक्ष के पास जाएं शनिवारी संकष्टी चतुर्थी के दिन और जाकर रख दें। दूसरे दिन आप उस पेड़ से यानी पीपल का एक पत्ता ले लें और उस पत्ते में सुपारी और सिक्का रखकर लाल रंग के धागे से बांधकर आप अपने पास सुरक्षित रख लें। अपने गले में रख सकते हैं व्यापार स्थान पर, आपका व्यापार में तरक्की होता है। याद रखिए, पहले सुपारी और सिक्का वहाँ रखना है और अगले दिन सुबह एक पत्ता पीपल का तोड़ना है और उसी पर सुपारी और सिक्का रखकर वापस ले आना है। आपके तमाम जो अवरोध हैं व्यापार में वो समाप्त हो जाएंगे। कई बार होता है लाख प्रयास के बाद भी जीवन के कष्ट ही कम नहीं होते, तब ऐसे में इस चतुर्थी के दिन चावल के विशेष प्रयोग किए जाते हैं। देखिए, शास्त्रों में चावल बहुत महत्व रखता है, क्योंकि चावल को अक्षत भी कहा जाता है और देवी देवताओं को समर्पित करने से आपकी पूजा पूर्ण हो जाती है और अक्षत का उपयोग घर की दरिद्रता को भी दूर करता है। तो इस संकष्टी चतुर्थी के दिन शाम में जब आप पूजा कीजिएगा, तब पहले तो आप जब गणेश जी की पूजा करेंगे तो शिव जी की भी पूजा करेंगे, माँ पार्वती की पूजा करेंगे, तब शिव जी को कम से कम ग्यारह दाने चावल जरूर अर्पित कीजिए। आप अगर मंत्र आपको पता है तो अच्छी बात, नहीं तो नमः शिवाय बोलते हुए। और गणेश जी का पूजा तो बिना चावल के पूर्ण ही नहीं होता। तो जब गणेश जी की पूजा कीजिएगा तो थोड़ा सा अक्षत धोकर, याद रखिए धोकर, सूखा हुआ चावल भूल कर भी उन्हें भोग मत लगाइएगा। तो चावल और थोड़ा सा गुड़ उनको भोग लगाइए, वो उन्हीं में संतुष्ट हो जाएंगे। फिलहाल।